दोस्तों हमारे पास आज एक नया टूल आया है जो कि रिपेयरिंग करने वालों यानी टेक्नीशियन के लिए बहुत ही काम का ये टूल है। तो ये टूल आखिर दिखने में कैसा है और ये किस काम के लिए आएंगे, हम सारे चीज़ आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। खास करके जो लोग LCD LED TV repairing करते हो उनके लिए बहुत ही खास करके ये मॉड्यूल और ये टूल को बनाया गया है। इस टूल का जो नाम दिया गया है यहाँ पे देख सकते हो, पैनल टेस्ट जिग। इसके ज़रिए आप सैमसंग का पैनल टेस्ट कर सकते हो, उसके साथ ही साथ किस किस सीरीज़ का पैनल को टेस्ट कर सकते हो, सारे चीज़ आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम इसका लुक देख लेंगे और इसका बनावट भी हम देखेंगे। ऊपर से देखिए यहाँ पे DSS लिखा हुआ है और इसको बनाया गया है पैनल टेस्टिंग के लिए। एज ए आप इसका नाम panel tester भी कह सकते हो क्योंकि ये स्पेशली पैनल टेस्टिंग के लिए ही बनाया गया है। तो अब बात करेंगे कि ये टूल हम इस्तेमाल कैसे करेंगे और किस टाइप का पैनल को हम इसके ज़रिए टेस्ट कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए तीन LVDS connector दिया हुआ है, तीन अलग-अलग टाइप का LVDS connector दिया गया है और यहाँ पे कुछ आपको लिख के भी रखा है, जैसे कि test jig for Samsung LCD panel, यानी कि इस टूल के ज़रिए आप सैमसंग का LCD LED जो टीवी का पैनल्स होते हो, चाहे वो फुल HD हो या नॉन HD हो, उनको बहुत ही आसानी से टेस्ट कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई दूसरा चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी पैनल को टेस्ट करने के लिए। नीचे और बहुत सारे चीज़ लिखा हुआ है, जैसे कि this panel tester specially design to test Samsung HD and full HD screen S series and above models only. इसका मतलब ये हुआ कि सैमसंग टीवी का जो एच सीरीज़ का टीवी है या उसके ऊपर जो भी सीरीज़ है सैमसंग कंपनी का, उसका पैनल आप रिपेयर कर रहे हो और रिपेयरिंग करने के दौरान आपको एक ऐसा टूल की ज़रूरत हो उस पैनल को टेस्ट करने के लिए, जो कि आपको पता चले कि आप जो पैनल का रिपेयर रिपेयर करे हो वो सही से रिपेयर हुआ है कि नहीं। उस चीज़ को टेस्ट करने के लिए ये हमारा रिपेयर में काम आएंगे। मैंने आज तक इसको टेस्ट नहीं करा हूँ, हमारे पास कुछ दिन पहले आया था, मैंने रख दिया था इसको। लेकिन जब भी हमारे पास कोई एस सीरीज़ का पैनल रिपेयर होने के लिए आएंगे उस समय मैं इसको इस्तेमाल करूँगा उस पैनल को रिपेयर करने के लिए। तो फिलहाल मैं आपको इस टूल को चेक करके दिखा देता हूँ। हमारे पास पैनल या मदरबोर्ड टेस्टर है, उस मदरबोर्ड टेस्टर के ज़रिए मैं इसको चेक करना चाहूँगा। एक्चुअली हमारे पास जो मदरबोर्ड टेस्टर है पैनल का ही एक रूप है, जो कि आप यहाँ पे देखिए। इसके ऊपर मैंने अभी तक एक भी वीडियो नहीं बनाया है। अगर आप इसके ऊपर प्रोफेशनल वीडियो देखना चाहते हो कि कैसे ये हमारा पैनल टेस्ट मदरबोर्ड टेस्टर काम करता है, तो हम इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। नीचे कमेंट करके बताइएगा अगर आपको देखना है वीडियो इसके ऊपर कि कैसे इसको प्रोफेशनली इस्तेमाल किया जाता है LCD LED TV repairing के दौरान। तो ये एक पैनल की तरह काम करता है।
जो मदरबोर्ड के साथ लगाने के बाद इसके ऊपर जो है कुछ ग्राफिक्स वगैरह आते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये हमारा सैमसंग एच सीरीज़ का पैनल है और आप इस पैनल को रिपेयर करे हो और रिपेयर करने के बाद आप इसको टेस्ट करना चाहते हो, तो टेस्ट करने के लिए ये जो हमारा टूल है ये टूल काम पे आती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें एक एल बी डी एस केबल के ज़रिए हमें इसके साथ कनेक्शन करना है इस मदरबोर्ड टेस्टर है इसके साथ। उसके साथ हमें इसके अंदर ट्वेल्व वोल्ट हमें अलग से प्रोवाइड कराना है पावर सप्लाई, और इसके अंदर सिक्स वोल्ट का हमें अलग से पावर सप्लाई प्रोवाइड कराना है। तो चलिए हम सारे चीज़ को कनेक्शन कर देता हूँ। इसके लिए हमें एक एल बी डी एस केबल की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं L B D S cable कहाँ पे लगाऊंगा, यहाँ पे देखिए L B D S cable लगाने के लिए एक कनेक्टर दिया गया है, इसके साथ हम L B D S connector लगाएंगे एक, और, और एक L B D S connector लगाएंगे हम इसके साथ। यहाँ पे देखिए इसके साथ और इसके साथ हम लगाएंगे, और लगाने के बाद हम इसको यहाँ पे कनेक्शन कर देंगे। चलिए सारे कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ और हमारा ये जो panel tester है ये किस तरीके से काम करेगा ये भी आपको पता चल जाएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वीडियो हमारे चैनल पर पहली बार आ रहा है, इस मॉड्यूल के ऊपर वीडियो एक भी यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं है। तो इस तरीके का यूनिक वीडियोज़ अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और बेल आइकन को भी प्रेस करके जुड़े रहिएगा। देखिए दोस्तों हमारे पास जो L B D S cable है, तो L B D S cable का कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। एक साइड आपको ये कनेक्टर देखने को मिलेंगे और एक साइड आपको एफ एफ सी देखने को मिलेंगे। ये जो एफ एफ सी साइड है ये साइड तो हमारा इस panel tester के साथ कुछ इस प्रकार से लग जाएगा। लेकिन हम अगर इसकी बात करें जो आप लोगों को दिखाया ये वाला मॉड्यूल लगाने के लिए एल बी डी एस कन्वर्टर, तो इसको इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे क्योंकि इस साइड हमारा इस टाइप का कनेक्टर लगा हुआ है। तो इसके लिए हम ये वाला कन्वर्टर को इस्तेमाल करेंगे। और इसको इस्तेमाल करने से पहले एक चीज़ हमें देखना पड़ेगा कि ये जो panel tester है इस panel tester के कौन सा साइड हमारा पावर सप्लाई दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए इस साइड हमारा सप्लाई दिया हुआ है, तो हमारा अगर इस साइड से देखने जाएंगे तो इस साइड हमारा राइट साइड में पावर है, राइट साइड में पावर यानी कि वीसीसी है। हम अब देखेंगे कि यहाँ पे राइट साइड में वीसीसी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस तरीके से हम लगा देंगे। और लगाने के बाद हम सबसे पहले तो ट्वेल्व वोल्ट इसके अंदर पैनल जो टेस्टर है इसके अंदर पावर सप्लाई इनपुट करेंगे और देखेंगे कि ये जो एलईडी है ये एलईडी ग्लो कर रहा है कि नहीं। अगर सही से ग्लो करेगा तभी हम इसके साथ इसको कनेक्शन करेंगे, नहीं तो हमारा ये जो मदरबोर्ड टेस्टर है तुरंत ही ख़राब हो जाएंगे। फिलहाल के लिए मैं इस panel tester को चेक करने के लिए ये वाला एडाप्टर को मैं इस्तेमाल करूंगा। तो यहाँ पे मैं इसको लगा दिया और लगाने के बाद मैं इसको लगा देता हूँ अपने एसी लाइन पर। और एसी लाइन पे लगाने के बाद आप यहाँ पे देखिए लाइन आ चुका है और लाइन आने के बाद यहाँ पे आपको दो एलईडी देखने को मिल रहा है। एक तो यहाँ पे एलईडी देखने को मिल रहा है जो कि पावर एलईडी, और यहाँ पे हमारा एलवीडीएस कनेक्शन सही से हुआ है कि नहीं ये वाला एलईडी आपको देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही साथ आप देखिए हमने ये जो मॉड्यूल लगाए हैं उस मॉड्यूल के ऊपर भी एक रेड एलईडी जल रहा है, यानी कि अब हम जो है इस कनेक्टर को हम इस मशीन के साथ लगा सकता हूँ। तो इसके लिए हमें इसके अंदर अगर पहले सिक्स वोल्ट का इनपुट करना है और सिक्स वोल्ट का इनपुट करने के लिए मैं इसके अंदर अपने बेंच पावर सप्लाई को इस्तेमाल करूँगा। और उससे पहले मैं इसका अंदर जो कनेक्टर है इस कनेक्टर को लगा देता हूँ और इसके अंदर मैं सिक्स वोल्ट का पावर सप्लाई इनपुट करता हूँ। तो हमने इसके अंदर सिक्स वोल्ट का इनपुट कर दिया हूँ। आप यहाँ पे देखिए जो इंडिकेटर जलने के लिए हमें देखने को मिल रहा है, इसका मतलब हमारा ये जो इसके अंदर लाइन आ चुका है। तो अब मैं इसको ऑन करके देखता हूँ एक बार, चलिए। और अब मैं इसके अंदर ये वाला कनेक्टर को मैं यहाँ पे लगाता हूँ और लगा के देखता हूँ कि कोई भी ग्राफिक्स हमें देखने को मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए हमने इस panel tester को इस मदरबोर्ड टेस्टर के साथ हमने कनेक्शन करा हूँ और कनेक्शन करने के बाद ये जो यहाँ पे हमें ग्राफिक्स देखने को नहीं मिल रहा है, मुझे पता नहीं कि ये काम कैसे करता है, लेकिन मैंने हिसाब से जो आया है मैं टेस्ट करने गया इसको, क्योंकि ये जो आप मशीन देख रहे होंगे जिसको बोला जाता है मदरबोर्ड टेस्टर, ये एक्चुअली पैनल की तरह काम करता है। एलबीडीएस सिग्नल को मैं इसके अंदर देता हूँ और देने के बाद उसके अकॉर्डिंग हमेशा डिस्प्ले पर पिक्चर दिखाती है। ठीक उसी तरीके से ये हमारा जो panel tester है, panel tester क्या करेगा, यहाँ से हमारे एलबीडीएस जो सिग्नल है वो हमारा एलबीडीएस सिग्नल जाएगा पैनल पे और पैनल पर हमें सब कुछ देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा है इसके आउटपुट में। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों के मन में अगर ऐसा कोई ख्याल आ रहा है इस चीज़ को या इस टूल को ख़रीदने के लिए, तो आप बिल्कुल मत खरीदिएगा, क्योंकि हमने अभी इसको टेस्ट करा हूँ, टेस्ट करने के बाद ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है। तो मेरे इस वीडियो के ज़रिए आपको यही बताना चाह रहा था कि आखिर ये जो टूल हमारे को भेजा गया है ये सही से काम कर रहा है कि नहीं, यही चीज़ बताने के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। लेकिन जब मैं इसको टेस्ट करने गया ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है। मुझे पता नहीं है कि इसको और इसको दोनों के लगाने के बाद इसके अंदर पिक्चर आएंगे कि नहीं, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये वाला जो एलबीडीएस केबल के ज़रिए हमें पिक्चर देखने को नहीं मिल रहा है। और ये जो केबल है दोस्तों बहुत ही बिल्कुल सही है, हमने न्यू केबल यहाँ पे लगाया हूँ, एलबीडीएस जो केबल है, और बाकी जो दोनों पे काम नहीं कर रहा है। तो अभी के लिए आप तो इसको ख़रीदने के लिए आपके मन में कुछ भी क्वेश्चन आ रहा है तो आप हटा दीजिए उसको, आप ही मत खरीदेगा। अभी मैं कुछ दिन बाद मैं इसको टेस्ट करूँगा, जब हमारे पास कोई भी सैमसंग कंपनी का टीवी आएंगे और उस टीवी का पैनल को अगर हम टेस्ट करेंगे और टेस्ट करने के बाद अगर मुझे रिजल्ट सही से देखने को मिलेगा तभी आपको रिकमेंड करूंगा इस चीज़ को ख़रीदने के लिए, लेकिन अभी आप मत खरीदिएगा इस टूल को। तो मैं अपने वीडियो के ज़रिए जो भी चीज़ रिव्यू करता हूं और रिव्यू करने के बाद मैं आपको बताता हूं कि कौन सा चीज़ आपके लिए लेना चाहिए और कौन सा चीज़ नहीं लेना चाहिए। जब मेरे पास ये टूल आया था मैंने सोचा था कि ये इसके ज़रिए हम लोग बहुत ही आसानी से पैनल को टेस्ट कर पाएंगे, लेकिन जब मैं इसको हकीकत में इसको टेस्ट करने गया तो ये काम नहीं कर रहा है। तो ये जो जेन्युइन जो रिव्यू है दोस्तों हमारे चैनल पर ही आपको देखने को मिलेंगे, कहीं दूसरे चैनल पर आपको नहीं देखने के मिलेंगे किसी भी चीज़ का टेस्ट करने के बाद। तो मुझे आशा है कि आपको ये जो वीडियो है वीडियो बहुत ही पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विश you all the best.